हेलो गाइज अभी हम आये हैं एक बार फिर से बिला राउंड घूमने और आगे का नजारा कुछ इस तरह से है। अभी हम आये हैं बिला राउंड और अभी हम जाएगे यहां से निची छत्री के बास, यहां पर एक छत्री है जो जगे को एक्स्प्लोर करेंगे और अभी टाइम हो रहा है लगवक शाम के साड़े पांच बजे और मैं और मेरा छोटा भाई अमन हम आये थे घूमने थोड़ी देर तो अभी यहां का नजारा बहुत अच्छा है और सामने का नजारा कुछ ऐसा ऐसा दिखता है यहां से यह सामने यहां से पॉंटा साइब वगेरा सब दिखता है लेकिन आगे कहरा साइब हल्किसी धुन्दे कैसा लग रहा है तेरको बढ़िया हम पहुंच चुके हैं जी विला राउंड के जंगल में और ऐसा ऐसा घना जंगल है यहां पर काफी करना है तुन्हें तो वही क्यों ना इस चटान पर चड़ा जाएं आज और नो यहां से वही कुछ इस तरह का न जा रहा है अगर कोई बंदा गिर गया तो तो वही ऐसा ऐसा कुछ न जा रहा है यहां का और यह रही उपर चत्री अभी यहां से थोड़ी सी दिख रही है तो अभी हम आगे निकल गए है और हम बैठें अभी जंगल में वहाँ से तो अभी कुछ नजारा ऐसा ऐसा है यहां पर ठंड काफी है आज मौसम काफी खराब रहा आज पूरी दिन बर तो अभी भी धुंदसी है चार और यह रहा हो रास्ता निच्चे जो जाता है चंजी आज चार और लोगोंने काफी गंद फैलाई वी है इस नेचरिल सी अच्छी सी जगे में काफी लोग यहां पे इस एक गंद है जपाँ जादा तो कि गलत बात है इस दर आज क्या बोलता है इसके बारे में लोगों ने आज फैला रही है उसको रोकने कोई तरीका होगा हमके बास अक्रनी है अच्छी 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 में जो जहां पे लोग आते हैं अभी हम वह तो नहीं जाएंगे तो दोस्त अब भाईवी जा रहे आगे आगे जारा देखने जारा देखने तो काफी जंगल है यहां पर पूरा जंगल ही जंगल है चार ओर तो अच्छी का विह यहां पर लोगों कितने कंथुलार कि आए कि देख सकती है दोस्तों आज परकृति में ऐसा पूड़ा कच्रा नहीं डालना चाहिए आओ यहां पर खाओ प्यों लेकिन जो अपने साथ समान लाए हो पल तुमों चीजी नहीं रखनी चीज तरहेगी यहां पर कि प्रकृति के नजारे कुछ इस तरह से हैं दोस्तों कि देंदर तब लगे अर निचे गिरेगा ना दोस्तों थोड़ा सा कुड़ा जलाने के लिए भई हमने कप्रियों किया है यहां पर आग हमने जला यह तुसी बाने हम थोड़ा सा खुद को गरम भी कर लेंगे और कुड़ा भी चल जाएगा यहांसे तो अभी हमने आप आग जला लिए थोड़ी सी वही हम बैटे हैं थोड़ी देर तो हम आग सेक रहे हैं और तो यहां पर एक तोड़ा सा कुड़ा था वो भी जल चुका है इसी बाने तो अभी हम कि यहां पर आग सेक रहें तो हमारी आग बिल्कुल अच्छी तरह से जल चुकी है कि यहार जंगल में आग सेकने का कुछ मज़ा ही हो रहे हैं लेकिन ज्यादा आग भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि आग फैलने का जो खत्रा रहता है और पुशू पक्षी पगेर उनको फि तब ही हमने आग जला ली और अब हमने अच्छी तरह से आग को बुजा दिया है ताकि जंगल में आग ना फैले अब ही चलते हैं घर की और ताइम भी काफी हो गया है खाना भी बनाना है और च्छत्री झाले प्राइम बनाना है और च्छत्री